लगभग समय जितना ही प्राची सूर्य जितना ही तेजस्वी और आकाश जितना ही विशाल हमारे भारत देश का इतिहास ज्यान, विज्यान और समृध्धी से सजा इतिहास शौर्य आध्यात्म और कलाकारी से छलकता इतिहास अंग्रेजी हुकूमत ने देश को बेडियां पहनाई एक हुए सब दिवाने देश के आजादी की अलक जगाई लाठी एनक वाले ने सत्याग्रह अनोखा छेडा अंगिनत बलिदानों के बाद ये देश विदेशियों ने छोड़ा लोह पुरुष ने लोहे सा अखंड बनाया भारत आजादी की नीव पर खड़ी हुई ये भव्य इमारत तभी आजादी ने कहा मैं मन्जिल नहीं हूँ राह हूँ अभी तो मैं शुरुवात हूँ आधुनिक भारत के शिल्पियों ने दिशा दिखाई उनके एक-एक कदम के साथ देश ने एक छलान लगाई सपेरों का देश जिसे कहते थे वही पहले प्रयास में मंगल तक पहुँचा मेक इन इंडिया इन तीन शब्दों ने दुनिया में हमारा नाम किया उचा आज हर घर में बिजली है हर हाथ में मुबाइल फोन है हर जेब में डिजिटल पहचान हर खाते में डाइरेक्ट बेनिफिट हर रसोई में स्वच इंधन और हर आवास में इज़द घर है स्वच्छता और योग नए भारत के संसकार है वसुधैव कुटुम्ब कम पूरा विश्व हमारा परिवार है अंग्रेज कहकर गए थे हमारे जाने के बाद देश तुम्हारा विखर जाएगा नहीं सोचा था उन्होंने कि भारत विश्व के सबसे विशाल लोकतंत्र के रूप में निखर जाएगा आज भारत एक है अखंड है और सबसे देजी से आगे बढ़ती अर्थविवस्था है आत्म निर्भर भारत ये एक प्रकार्श शब्द नहीं ये आज 130 करोर देश वाच्यों के लिए मंत्र बन गया आएए मनाते हैं स्वतंत्रता एकता विकास और लोकतंत्र के 75 साथ 2022 में भारत अपनी आजादी के 75 साल पूरे करेगा आएए इस महा पर्व की तैयारी में जुट जाते हैं आएए बनाते हैं आत्म निर्भर भारत आएए मनाते हैं भारत की आजादी का अम्रित महोत्सव झाल झाल